असलामुलेकुम कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप ठीक होंगे आज हम हाथों पैरों के लिए ब्लीच क्रीम घर पे बनाना मैं आपको बताऊंगी के इसके इस्तमाल से कैसे आप अपनी हाथों को पैरों को गर्दन को पुल बॉड़ी को दूद की तरह गोराची टकर सकत हैं फर्स्ट अप्लिकेशन में ही आपको इसके वाज़े फर्क मिलने वाले हैं और सबसे पहले आपने एक प्याली लेनी है उसके अंदर आपने एक चमच कॉलगेट का डालना है और अगर आपके हाथों पैरों की जो लेयर है बहुत ज़ादा डल हो गई है टैनिंग का प् अब हम इसके अंदर डालेंगे मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर किसी भी ब्रैंड का आप यूज कर सकते हैं एक चमच मैंने मिल्क पाउडर इसके अंदर अड़ किया है अब हम इसके अंदर मैदा डालेंगे आप मैदा के और चाबलों का आटा भी इसके अंदर डाल सकते है अब इसके अंदर अरके गुलाब डालेंगे अरके गुलाब से इसकी पेस्ट बनाएंगे और अरके गुलाब इसके अंदर इतना डालेंगे कि ये एक थिक सी पेस्ट बन जाए मतलब बहुत जादा थिक ना हो जिस तरह हम लोग इसकी कंसिस्टेंसी उतनी होनी चाहिए अगर आप फर्स टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं और भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जलगी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को ज़रूर हिट करें ताकि आने वाली न्यू वीडियो का इसको आप अपने हातों पैरों के इलावा अपनी अल्बो पे अपने बाजों पे टांगों पे नेक पे गर्दन की बैक साइट पे आप इसको लगा सकते हैं और आपकी जो इसको फुल बॉड़ी भी आप इसको यूज कर सकते हैं इंस्टेंट आपको रिजर्ट मिलेंगे इसको बहुत ही जबर्दस इसका इसरेट है यह देखें यह अच्छे तरीके से आपने मिक्स कर देना है इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं अब मैं इसको अपने हातों के ओपर अपलाई करके आपको दिखाऊंगी क्योंकि कम बजट पे आप इसको अपने घर पर इजिली बना सकते हैं इसके अंदर कोई भी कैमिकल हम लोगों ने यूज नहीं किया वगैर कैमिकल के आप अपनी स्किन को बहुत ही जबर्दस्त बना सकते हैं सिर्फ पांच मिंट के अंदर पांच मिंट आपने इसको लगा लगा रहने देना है अप्लिकेशन करने के बाद पांच मिंट आपने हाथों पे पैरों पे जहां पे भी आपने अप्लिकेशन की है इसको लगा रहने दे उसके बाद आपने पांच मिंट हलके हाथों से मसाज करना है फिर आपने अपने हाथों को वाश कर लेना है ताजा पा अब मेरे पास इतना टाइम नहीं था मैंने एक मिन्ट के लिए इसको मतलब लगाया था और अब इसको मैं हलका सा मसाज करके मैं हैंड वॉश करके आपको दिखाती हूं और आप खुद देखेंगे अभी मैंने पूरा टाइम इसके उपर नहीं लगाया अपने हाथों के उप कॉमेंट्स में बताईएगा और इसको आप हफते में दो दफा इस्तमाल कर सकते हैं वाज़े पर कापको लगेगा आपकी जो बॉड़ी है वो नीट एंड क्लीन हो जाएगी शाइनी हो जाएगी आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी कॉमेंट्स में जर